रेटिंग एजेंसी फिच रेटिंग्स ने चीन की सॉवरेन क्रेडिट रेटिंग को नेगेटिव कर दिया है। चीन की अर्थव्यवस्था में बढ़ती अनिश्चितता को देखते हुए फिच ने यह कदम उठाया है। फिच ने अनु, अपने अनुमान में कहा है कि 2024 के दौरान चीन का वित्तीय घाटा उसकी जीडीपी के सात दशमलव एक फीसद पर पहुंच जाएगा। 2023 के दौरान चीन का वित्तीय घाटा जीडीपी का पाँच दशमलव आठ फीसद के बराबर दर्ज किया गया था। सर, क्या कुछ कहा है फिच ने अपनी रिपोर्ट में?
फिच की रिपोर्ट खासी सनसनीखेज है, चीन की दृष्टि से भी और दुनिया के बाजारों की दृष्टि से। इससे पहले मूडीज ने भी चीन के बारे में इसी तरीके की रिपोर्ट दी थी और चीन को डाउनग्रेड किया था, लेकिन फिच के बाद अब चीन की अर्थव्यवस्था को लेकर गहरी चिंताएं दिख रही हैं। चीन की अर्थव्यवस्था में, में जो सबसे बड़ा दबाव दिख रहा है वो कर्ज का दिख रहा है और इसलिए राजकोषीय घाटे में बढ़ोतरी सात दशमलव एक फीसदी मानी गई है जीडीपी के, के आधार पर, जो खासी बड़ी है दो हज़ार तेईस की तुलना, तुलना में। और दो हज़ार बीस के बाद जब दो हज़ार बीस में जब कोविड आया था और तब राजकोषीय घाटा जो बढ़ा था वो खर्च बढ़ने के कारण था, उसके, उसके बाद ये सबसे ज़्यादा है। और इसके साथ ही आ, आ, चीन की अर्थव्यवस्था में जो उसकी सबसे बड़ी दुखती रग है, सबसे बड़ा टाइम बम है, सबसे बड़ी दरार है, वो रियल एस्टेट सेक्टर है। हम विस्तार से इकोनॉमिक में बात कह चुके हैं कि चीन किस खतरे की तरफ है, उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। उससे आप समझ सकते हैं कि चीन में जो होने वाला था इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। चीन की अर्थव्यवस्था में सबसे बड़ी चुनौती है रियल एस्टेट सेक्टर। चूंकि चीन के रियल एस्टेट सेक्टर को चीन के, के सरकारी बैंक फिनांस करते हैं और चीन का रियल एस्टेट सेक्टर चीन की राज्य सरकारों के कामकाज को फिनांस करता है, एक ऐसा चक्र है, इसलिए वहां राजकोषीय घाटा बड़ी बड़ी चुनौती है और इसलिए चीन की साख और उसकी रेटिंग अब निगेटिव की तरफ बढ़ रही है।
सर, क्या माना जाए, बात डिफॉल्ट तक पहुंच सकती है?
हालांकि चीन की सरकार ने फिच की रेटिंग की रिपोर्ट को रिपोर्ट को खेदजनक और निराशाजनक बताया है, लेकिन खतरा खासा है। और डिफॉल्ट अगर आप देखें तो छोटे-छोटे डिफॉल्ट तो चीन के अंदर हो ही रहे हैं। एवरग्रांडे का डिफॉल्ट हुआ, कंट्री गार्डन का डिफॉल्ट हुआ। अभी तक चीन में किसी ने बैंक ने या किसी स्टेट गवर्नमेंट के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने डिफॉल्ट नहीं किया है, लेकिन इस साख के गिरने के साथ इस बात का संकेत मिलने लगा है कि अब चीन के बैंक्स में डिफॉल्ट हो सकता है। और इसकी सबसे बड़ी वजह रियल एस्टेट सेक्टर में या चीन के कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जो पिछले 20 सालों में, 25 सालों में भारी कर्ज लेकर निवेश हुआ था, वो उसका, उसकी बड़ी अस, का असर दिख रहा है। और ये खबर इसलिए दुनिया के बाजारों के लिए सनसनीखेज जो चौंकाने वाली है, क्योंकि फिच ने अपनी रेटिंग में भी कहा है कि चीन की आर्थिक विकास दर में भी गिरावट आएगी, यानी Economy में ग्रोथ नहीं है, डिमांड नहीं है और डिफॉल्ट के खतरे, रेटिंग टूटने के खतरे सर पर मंडरा रहे हैं।